Hello everyone and welcome back once again. देखिए, हम Class 9 की ये जो Beehive की बुक है इंग्लिश की, इसका Chapter 8 Reach for the top cover कर रहे हैं। मैं आपको Part 1 Santosh Yadav की line by line explanation already provide कर चुकी हूं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। चलिए आज इसी चैप्टर के पार्ट सेकंड को डिस्कस करते हैं। देखिए, सेकंड पार्ट जो हमारे पास आज है वो है Maria Sharapova के बारे में। ये एक रशियन गर्ल है जो कि कहां तक पहुंची। She reached the summit of women's tennis when she was barely 18। मतलब जब वो सिर्फ, जब वो महज 18 वर्ष की थी उस वक्त वो उस सम्मेलन तक, समिट का मतलब सम्मेलन होता है, हम यहाँ पर बेसिकली गेम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ सकते हैं कि वो एक टेनिस प्लेयर है और सिर्फ वो जब 18 साल की थी तब उसने टेनिस की फील्ड में एक बहुत अच्छा मुकाम हासिल कर लिया था। तो आपको इन दोनों पार्ट्स के बेसिस पर जो हम Part 1 पढ़ चुके हैं Santosh Yadav का और जो अब आज ये मारिया वाला पढ़ेंगे, आपको इन दोनों के बेसिस पे एक कंपैरिजन करने के लिए कहा गया है। लेकिन ये मैं आपको जरूर डिस्कस करूंगी आपके साथ मैच दी फॉलोइंग, क्योंकि ये जो हम आज का पार्ट पढ़ने वाले हैं उसमें हमें ये कुछ फ्रेजेस बहुत काम आएंगे, तो हमें इनके मीनिंग पता होने चाहिए। देखिए, जैसे सबसे पहला है समथिंग डिसआर्मिंग। समथिंग डिसआर्मिंग का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है something that makes you feel friendly या टेकिंग अवे योर सस्पिशियसनेस, मतलब जिससे आपको कोई संदेह ना हो, जिससे आप बहुत ही जल्दी आसानी से फ्रेंडली हो जाओ, क्लोज हो जाओ, तो उस वक्त इस फ्रेज का यूज किया जाता है। एट ऑड्स विद, इसका मतलब होता है इन कंट्रास्ट टू। हम कई बार वर्ड यूज करते हैं ना कंपैरेटिवली, तो at odds with, pick out the odd one, तो इन कंट्रास्ट टू या नॉट एग्रीइंग विद, इसका मतलब ये है। देन ग्लैमरस अटायर, अटायर का मतलब होता है क्लोथ्स, और ग्लैमरस का मतलब आप समझ सकते हो कि जो चमक धमक वाले हों, तो इसलिए ग्लैमरस अटायर का मतलब बन जाता है attractive and exciting clothes. In almost no time मतलब बिल्कुल ही कम समय में, तो इसलिए इसका मतलब क्विकली या ऑलमोस्ट इमीडिएटली बन जाता है। Then poised beyond her years, इसका मतलब है more calm, confident and in control than people of her age usually are. जैसे कई बार मम्मा कहती है ना कि तुम्हारी उम्र के बच्चे तो ये काम भी कर लेते हैं, वो काम भी कर लेते हैं, तो उस वक्त इस फ्रेज का यूज किया जाता है। जो मतलब जब आप अपनी ही उम्र के लोगों के कंपैरेटिवली ज्यादा शांत हो, ज्यादा कॉन्फिडेंट हो, ज्यादा अपने आप को कंट्रोल में रखकर बेटर तरीके से काम कर सकते हो, तो ये फ्रेज यूज किया जाता है। पैक्ड ऑफ, पैक्ड ऑफ का मतलब होता है सेंट ऑफ, चले जाना या भेज देना।
लॉन्च्ड, लॉन्च्ड का मतलब क्या होता है? स्टार्टेड। जैसे कहते हैं ना कंपनी ने, ने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है या एक नया कोई भी टीवी सीरियल लॉन्च हुआ है, तो उस वक्त क्या होता है? स्टार्ट हुआ है, तो इसलिए लॉन्च्ड का मतलब स्टार्टेड बन जाता है। हार्ट रेंचिंग का मतलब होता है वो चीज जिससे एक तरीके से कहते हैं ना कि दिल को बहुत ही ज्यादा धक्का सा लगा है, बहुत ही ज्यादा सैडनेस वाली फीलिंग जो होती है, दिल दहला देने वाला, उस वक्त ये फ्रेज यूज होता है हार्ट रेंचिंग। देखो जो मैंने आपको ये बताया, अगर आपको ये मीनिंग्स याद रह जाते हैं, वैसे तो हम समझेंगे भी, लेकिन फिर भी in order to increase your knowledge आपको ये वर्ड्स के मीनिंग अगर याद रहते हैं तो हमारे लिए चैप्टर में समझना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा ये पार्ट सेकेंड। देखिए, there is something disarming about Maria Sharapova. तो समथिंग डिसआर्मिंग मतलब कुछ तो है जो मारिया के प्रति हमें फ्रेंडली महसूस करने के लिए मजबूर करता है। समथिंग एट ऑड्स विद मतलब comparatively, in comparison to her ready smile and glamorous attire, मतलब उसके चमकते दमकते कपड़ों के अलावा या उसके चेहरे पर जो मुस्कान है, इनके अलावा कुछ और भी चीज है जो हमें मारिया के प्रति अट्रैक्ट करती है, फ्रेंडली फील करवाती है। And that something in her lifted her. Lifted her का मतलब है कि वही जो समथिंग मतलब कुछ हटके वाली बात उसमें मौजूद है, उसी की वजह से वो ऊपर उठी, लिफ्ट हुई। कब? Monday 22 August 2005 to the world number 1 position in women's tennis. मतलब महिलाओं के श्रेणी में एज अ टेनिस प्लेयर उसने 22 अगस्त 2005 को नंबर 1 की पोजीशन गेन की थी। तो all this happened in almost no time. तो देखो वही वही फ्रेजेस आ रहे हैं ना जो अभी अभी हमने मीनिंग समझे हैं, तो ये सब कुछ हुआ बहुत ही कम समय में, क्विकली, है ना। Poised beyond her years, the Siberian born teenager took just 4 years as a professional to reach the pinnacle. देखो पिनेकल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है टॉप, ऊंचा, ऊंचाई या शिखर, जैसे हम कह देते हैं माउंटेन की चोटी कह देते होते हैं, तो हम उस वक्त ये वर्ड पिनेकल यूज करते हैं। तो यहाँ आपको बेसिकली फिर से वही बातें बता रहे हैं कि अपनी उम्र के हिसाब से, अपनी उम्र के बच्चों के कंपैरेटिवली ज्यादा शांत, ज्यादा कॉन्फिडेंट होने की वजह से ये जो साइबेरिया में जन्मी टीनेजर, अब देखो याद करो अभी अभी मैंने आपको ऊपर यहाँ एज बताया था कि when she was barely 18। तो ये टीन वाली जो एज होती है, मतलब 13 से लेकर 19 तक वाली, क्योंकि इनके पीछे टीन टीन आता है ना, तो इसे टीनेज बोला जाता है। तो यहाँ आपको ये कह रहे हैं कि इस साइबेरिया में जन्मी टीनेजर ने सिर्फ महज 4 सालों में प्रोफेशनल तौर पर, मतलब टेनिस के फील्ड में एक ऊंचाई, एक शिखर को हासिल कर लिया था। ये देखिए आपको कितनी ब्यूटीफुल पिक प्रेजेंट की गई है जब मारिया ने विमेन्स सिंगल विंबलडन में 2004 में जीता था। However, the rapid ascent in a fiercely competitive world began 9 years before. मतलब आपको यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये जो तेजी से ऊंचाई की तरफ, असेंट का मतलब है गोइंग अप, मतलब टॉप पर जाना था ना, तो ये जो टॉप पर शिखर तक पहुँचने का ये जो जुनून था इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में, वो भी फियर्सली, मतलब ऐसा वर्ल्ड जिसमें बहुत ही जम कर कंपटीशन मौजूद था, उस काम के लिए उस टॉप तक पहुँचने की जो तैयारी थी वो 9 साल पहले शुरू हो चुकी थी। किस भावना से शुरू हुई थी? वो सेक्रीफाइस, त्याग की भावना से शुरू हुई थी, जबकि उस वक्त few children would be prepared to endure. मतलब अगर वो 18 वर्ष की उम्र में जीती है, 9 साल पहले अगर उसने तैयारी करना शुरू कर दिया था तो उस वक्त वो महज 9 साल की थी, और 9 साल की उम्र में बहुत ही कम बच्चे होते हैं जो लेवल ऑफ सेक्रीफाइस या यूँ कह लो त्याग की भावना से किसी भी खेल को लेकर या अपनी लाइफ में किसी एम को सेट कर कर सेक्रीफाइस करना शुरू कर देते हैं। बियर करना, एंड्योर का मतलब होता है बियर करना या सफर करना। तो बहुत ही कम ऐसे बच्चे होते हैं जो ये सेक्रीफाइस की भावना से तैयारी करना शुरू कर देते हैं, लेकिन मारिया ने ऐसा किया। Little Maria had not yet celebrated her tenth birthday. तो उसने अभी अपना टेंथ ईयर वाला बर्थडे भी सेलिब्रेट नहीं किया था। When she was packed off, तो when she was sent off हमने किया ना, तो when she was packed off to train in the United States, मतलब जब उसे यूएस आना पड़ा ट्रेन के जरिए, मतलब उसे अब अभी महज वो 10 सालों की भी नहीं हुई थी। That trip to Florida with her father Yuri. अब यहाँ पर आपको उनके पिताजी का नाम भी बता रखा है कि उनके पिताजी का नाम यूरी है। Launched her on the path to success and stardom. और उस वक्त वो छोटी सी उम्र में लिया हुआ ये डिसीजन कि हमें यूएस जाना चाहिए, हमें साइबेरिया छोड़कर फ्लोरिडा की तरफ जाना चाहिए, उस वक्त उसके पिताजी ने उसे लॉन्च मतलब स्टार्ट कर दिया था इस पाथ की तरफ उनके कदमों को बढ़ना। मतलब कौन सा पाथ था? सक्सेस और स्टारडम, मतलब नेम एंड फेम बनाना, अचीवमेंट्स हासिल करना, सक्सेस हासिल करना, इस पाथ पर, इस रास्ते पर चलना उन्होंने छोटी सी उम्र में ही शुरू कर दिया था। But it also required a heart wrenching. अब हार्ट रेंचिंग का हमने क्या पढ़ा था, वो वाली फीलिंग जिसमें बहुत ज्यादा सैडनेस हो, है ना, दिल दहला देने वाली। तो it also required a heart wrenching 2 year separation from her mother Yelena. तो उस वक्त जब वो इतनी छोटी सी थी, उस वक्त उन्हें 2 साल का सेपरेशन, मतलब 2 साल अपनी माँ से अलग भी रहना पड़ा था। तो the latter was compelled to stay back in Siberia because of visa restrictions. यहाँ उनकी माँ के लिए ये लाइन यूज की गई है, ये लेटर वर्ड यूज किया गया है कि उनकी माँ को साइबेरिया में ही रहना पड़ा था क्योंकि वीजा की कोई प्रॉब्लम्स आ गई थी, ऑब्स्टिकल्स आ गई थी, रेस्ट्रिक्शंस आ गई थी, जिस वजह से उन्हें वहीं रुकना पड़ा था। तो the 9 year old girl had already learned an important lesson in life. तो वो 9 साल की बच्ची ने, यानी कि मारिया ने, अपनी जिंदगी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण लेसन, एक पाठ, एक शिक्षा सीख ली थी, दैट टेनिस एक्सीलेंस, मतलब अगर टेनिस की फील्ड में कामयाबी या सफलता हासिल करनी है तो would only come at a price, तो उसके लिए एक कीमत चुकानी पड़ेगी। मतलब मदर से अलग होना पड़ा ना, पहली कीमत ये। तो आगे आपको क्या बता रहे हैं, I used to be so lonely, Maria Sharapova recalls. तो Maria Sharapova याद करते हुए, अब भी आज के समय में याद करते हुए वो क्या कहती हैं कि मैं उस वक्त बहुत अकेली रहा करती थी। I missed my mother terribly, मुझे अपनी माँ की बहुत ही ज्यादा, टेरिबली मतलब बहुत ही ज्यादा याद आया करती थी, मैं बहुत मिस किया करती थी। My father was working as much as he could to keep my tennis training going. आपके मदर फादर, आपके पेरेंट्स भी तो आपके लिए मेहनत करते हैं ना, तो ऐसा ही कुछ कंसेप्ट यहाँ पर आपको बता रखा है कि मेरे पिताजी मेहनत करते थे, काम करते थे, इतना काम करते थे जिससे कि मेरी टेनिस की जो कोचिंग है, जो ट्रेनिंग है, वो चलती रही। So he could not see me इधर, तो इसलिए उनसे भी नहीं मैं मिल पाती थी। माँ तो थी ही दूर, लेकिन पिता पास होते हुए भी पिता से वो मिल नहीं पाती थी क्योंकि पिता मेहनत करने में, काम करने में बिजी होते थे ताकि मेरा बच्चा कुछ बन जाए। आगे फर्दर क्या बता रहे हैं आपको, because I was so young, क्योंकि मारिया कहती हैं कि मैं बहुत छोटी थी, तो I use to go to bed at eight P M. छोटा बच्चा थक जाता है जल्दी तो वो सो जाता ना, तो I use to go to bed at eight P M, तो मैं 8 बजे ही बिस्तर पर सोने के लिए चली जाती थी। लेकिन जो अदर टेनिस प्यूपिल्स, मतलब और टेनिस खेलने वाले खिलाड़ी थे, स्टूडेंट्स थे, वुड कम इन एट 11 PM कि वो रात के 11 बजे आया करते थे। एंड वेक मी अप, और मुझे उठा दिया करते थे। एंड ऑर्डर मी, और क्या आदेश दिया करते थे, to tidy up the room and clean it, मतलब कमरे को साफ करो, जो चीज जैसे बिखरी हुई है उसे सही तरीके से सजाओ रखो। तो कमरे को क्लीन करने के लिए, टाइडी अप करने के लिए, साफ सुथरा बनाने का आदेश मुझे दे दिया जाता था। तो आगे वो क्या बताती हैं, instead of letting that depress me, मतलब उनका इस तरह से आना, उठाना, मुझे ऑर्डर देना, ये इन सब बातों से डिप्रेस होने की बजाय, इंस्टेड बजाय के बजाय डिप्रेस, डिप्रेस का मतलब क्या होता है, डिप्रेशन वर्ड सुना है ना, सैड होना, तो मतलब इन सब चीजों से उदास होने की बजाय बल्कि ये चीजें मुझे क्या करती थी, I became more quietly determined and mentally tough. तो मतलब कि मैं बहुत ही शांतमयी तरीके से और भी ज्यादा दृढ़ निश्चयी होती गई और मेंटली मतलब दिमागी तौर पर और भी ज्यादा टफ मतलब मजबूत होती गई। I learned how to take care of myself, तो मैंने ये सीख लिया, जब ना माँ थी नजदीक ना पिता थे, तो मैंने ये सीख लिया कि कैसे अपने आप अपना ख्याल रखना है। I never thought of quitting, मैंने कभी भी क्विट करना मतलब छोड़ना, मैंने कभी भी एक तरीके से पीछा हटना नहीं सीखा, because I knew what I wanted, क्योंकि मैं जानती थी मुझे क्या चाहिए था। When you come from nothing, जब आप एक ऐसी जगह से आए होते हो जब आपके पास जहां पर कुछ ना हो, एंड यू हैव नथिंग, और आपके पास कुछ भी ना हो, then it makes you very hungry and determined. मतलब जब आप ग्राउंड जीरो से शुरू करते हो ना, बहुत ही जीरो से, स्क्रैच से शुरुआत करते हो, जहां आपके पास कुछ ना हो, मतलब जैसे कहते होते ना कि किसी चीज की अगर कमी हो तो ही उसकी कीमत पता चलती है, तो यहाँ पर आपको ये कह रहे हैं कि जब आपके पास कुछ नहीं होता ना तो आपको पता लगता है, तभी आपको पता लगता है कि भूख क्या होती है। और किसी चीज को पाने की जब चाहत होगी, भूखा, भूखे होगे आप, तो आप अपने आप दृढ़ निश्चयी बन जाओगे, डिटरमाइंड हो जाओगे, अपनी लाइफ को लेकर फोकस्ड हो जाओगे। तो I would have put up with much more humiliation and insults than that to steadfastly pursue my dream. अब यहां पर आपको ये जज्बा बता रहे हैं उनका कि मैं पुट अप विद मतलब और भी सहने के लिए तैयार हूं। क्या ह्यूमिलेशन, ह्यूमिलेशन का मतलब या इंसल्ट्स का मतलब अपमान होता है, तो मतलब जैसे उनको आकर उठा देते थे, कमरा साफ करने के लिए कह देते थे, तो वो कहते कि अगर इससे भी ज्यादा और ह्यूमिलेशन या इंसल्ट मुझे सहने की जरूरत पड़े तो मैं वो भी सहने के लिए तैयार हूं, क्योंकि मैं अपने गोल के, अपने ड्रीम के स्टेडफास्टली मतलब कॉन्टिन्यूसली लगातार परस्यू और नजदीक जाती चली जाऊंगी और ज्यादा मुझे जोश मिलेगा कि मैं अपने ड्रीम को फॉलो करूं, उसका पीछा करूं और उसे हासिल करूं। दैट टफनेस, runs through Maria even today. वो जो जुनून है, वो जो जज्बा है, वो जो ताकत है, आज भी मारिया में मौजूद है। It was the key of her bagging. Bagging का मतलब होता है विनिंग, जीतना। Bagging the women's single crown at Wimbledon in 2004। हमने अभी अभी कुछ देर पहले एक पिक देखी थी ना, तो उसमें यही जिक्र था ना कि ये 2004 की विंबलडन में जो उन्होंने जीत हासिल की थी उसकी पिक थी। तो यहाँ आपको ये बता रहे हैं कि उस सफलता को हासिल करने की जो कुंजी थी वो यही टफनेस थी। And to her meteoric rise, और इस क्विक सक्सेस, मीट्रोइटिक राइज का मतलब होता है क्विक सक्सेस, कि ये जो उन्होंने जीत हासिल की बहुत ही quick, to the world number 1 spot the following year, और इसी टफनेस की वजह से वो आने वाले साल में नंबर 1 पोजीशन पर भी पहुँच गई। While her journey from the frozen plains of Siberia to the summit of women's tennis has touched the hearts of tennis fans, for the youngster herself there appears to be no room for sentiment. देखो यहाँ आपको क्या कह रहे हैं कि साइबेरिया से लेकर वो विमेन टेनिस तक की जो जीत का ये सफर है, ये जो सफर उन्होंने तय किया है, वो ना सिर्फ बहुत सारे टेनिस फैंस को प्रभावित किया है, टच किया है मतलब प्रभावित किया है, बल्कि क्योंकि वो खुद भी एक यंगस्टर ही थी, महज 18 वर्ष की ही थी, तो उनकी खुद की खुशी का, नो रूम फॉर सेंटिमेंट मतलब उनकी खुद की खुशी का भी कोई ठिकाना नहीं था। The straight looks and the answers she gives when asked about her ambition make it amply clear, amply clear that she considers the sacrifices were worth it. अब देखो यहाँ पर आपको क्या कह रहे हैं कि जो स्ट्रेट फॉरवर्ड उनकी बातें हुआ करती थी, जो सवाल उनसे किया जाते थे, उनके जवाब हुआ करते थे, तो उनके मद्देनजर उनको ध्यान में रखते हुए ambition, when asked about her ambition, जब उनसे उनके गोल के बारे में पूछा जाता था कि आगे अब आपका क्या गोल रहेगा, तो सिंपली उनके उन जवाब से ये चीज का अंदाजा, enough, it is it enough clear, it is enough clear कि ये साफ हुआ करता था, ये स्पष्ट तौर पर कहा जा सकता है कि जो उन्होंने अपनी लाइफ में सेक्रीफाइसेस किए हैं, मतलब अपनी मदर से दूर रहना, कड़ी मेहनत करना, सब ह्यूमिलेशंस सहना, ये सब उनकी नतीजे से ही उन्होंने अचीव किया है। तो वो सिर्फ एक ही बात कहा करती थी कि जो मैंने सेक्रीफाइसेस किए हैं उनकी वजह से ही मैं आज इस मुकाम पर पहुँची हूँ। I am very very competitive, I work hard at what I do. तो मैं बहुत ही ज्यादा कॉम्पिटेटिव हूँ, मतलब मुझमें कॉम्पिटेटिव स्पिरिट्स बहुत ज्यादा हैं। मैं दूसरों से कॉम्पिटिशन करने में हमेशा बिलीव करती हूँ, मैं हार्डवर्क करने में बिलीव करती हूँ, जो भी काम करती हूँ वो कड़ी मेहनत से करती हूँ। इट्स माई जॉब, ये मेरा काम है। तो this is her mantra for success. सफलता को हासिल करने का जो एकमात्र मंत्र है वो यही है कि you should work hard, you should always have a competitive spirit in your mind. Though Maria Sharapova speaks with a pronounced American accent. देखो प्रोनाउंस्ड का मतलब होता है क्लियर, और हम कहते हैं ना प्रोनाउंसिएशन करनी आनी चाहिए, किस शब्द को कैसे बोलना है ये पता होना चाहिए। तो प्रोनाउंस्ड का मतलब बेसिकली है क्लियर, और एक्सेंट का मतलब क्या होता है? एक्सेंट का मतलब होता है योर वे ऑफ स्पीकिंग, कि आप कैसा बोल रहे हो। मतलब वो अमेरिकन लैंग्वेज, अमेरिकन इंग्लिश बहुत ही अच्छे तरीके से बोलती हैं। She proudly parades her Russian nationality, लेकिन वो रशिया की थी तो वो अपनी रशियन नेशनैलिटी को बहुत ही गर्व से मतलब एक प्रदर्शित करती हैं कि मैं रशिया की हूँ। ऑल्दो मैं अमेरिकन लैंग्वेज बहुत अच्छे तरीके से बोलती हूँ, लेकिन मैं रशिया को बिलोंग करती हूँ। तो वो रूस की नेशनैलिटी को नंबर वन पोजीशन पर रखती हैं। Clearing all doubts she says, I am Russian. It's true that the US is a big part of my life, but I have Russian citizenship. My blood is totally Russian. I'll play the Olympics for Russia if they want me. तो हर संदेह को दूर करती हुई वो साफ-साफ शब्दों में ये कहती हैं कि मैं रशियन हूँ। ये बात सच है कि यूनाइटेड स्टेट्स ने मेरी जिंदगी में एक बहुत अहम रोल प्ले किया है, लेकिन मैं रशिया की नागरिक हूँ। मेरा खून, मेरे खून में रशिया है, मतलब मेरा खून रशियन है। अगर मुझे वो मौका दें, मतलब यहाँ पर रशियन गवर्नमेंट की तरफ पॉइंट आउट करते हुए कहा जा रहा है कि अगर वो मुझे, वहां की सरकार अगर मुझे मौका दे तो मैं उनकी तरफ से ओलंपिक गेम्स खेलना जरूर चाहूंगी। Like any number of teenaged sensations, Maria Sharapova lists fashion, singing and dancing as her hobbies. देखो जैसे, जैसे वो टीनेजर्स थी, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ कह रहे हैं कि उनकी तरह ही जैसे और टीनेज स्टार्स हैं, सेंसेशंस हैं, मतलब और स्टार्स हैं, बिल्कुल जैसे वो लोग सनसनी बने हुए हैं, जैसे वैसे ही मारिया भी मतलब लोगों के दिलो दिमाग में टेनिस फैंस के लिए स्पेशली कहेंगे छा चुकी हैं। तो वो जैसे उन्हें फैशन करना, सिंगिंग करना, डांसिंग करना पसंद है, बिल्कुल इसी तरीके से मारिया की हॉबीज में भी ये सब चीजें शामिल रही हैं। She loves reading the novels of Arthur Conan Doyle. Her fondness for sophisticated evening gowns appears at odds with her love of pancakes with chocolate spread and fizzy orange drinks. तो अब देखो यहां पर आपको उन्हें क्या पसंद क्या नापसंद, यहाँ थोड़ा सा हल्का सा आपको ये बता रखा है कि उन्हें ये एक ऑथर का नाम बता रखा है आर्थर कैनन डॉयल, इनकी द्वारा लिखी हुई नॉवेल्स पढ़ना उन्हें बहुत पसंद है। फॉन्डनेस मतलब क्या पसंद है, हर फॉन्डनेस फॉर सोफिस्टिकेटेड मतलब ब्यूटीफुल इवनिंग गाउन्स, वो लंबे लंबे गाउन्स होते हैं ना, मतलब वो ब्यूटीफुल ड्रेस पहनना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर आपको फैशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात बताई गई है। फिर आपको ये बता रहे हैं एट ऑड्स विद, देखो हमने ये वर्ड पहले भी सुना है, है ना, मैच द फॉलोइंग में भी पढ़ा था। तो एट ऑड्स विद मतलब एक साइड तो उन्हें अच्छे अच्छे ब्यूटीफुल ड्रेसेस पहनना पसंद है, लेकिन दूसरी साइड पर उन्हें पैनकेक्स जिन पर बहुत ही ज्यादा चॉकलेट लगी हो, तो बच्चे चॉकलेट खाते हैं गिरा देते हैं ना, तो उन्हें वो खाना पसंद है। और फिजी ऑरेंज ड्रिंक्स, वो फिज होती है ना, जैसे हम कोक पीते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा फिज होती है, जब ओपन करते हैं तो कई बार कोक बाहर आ जाती होती है, तो उन्हें उस फिजी कोल्ड ड्रिंक्स पीना भी बहुत पसंद है। तो आप चॉकलेट खाएंगे, कोल्ड ड्रिंक्स पिएंगे तो कपड़ों पर दाग लग सकता है ना अगर गिर जाए तो। तो यहाँ पर आपको बेसिकली फिर से यही बात कही गई है कि ये दोनों चीजें आपस में ना मेल नहीं खाती हैं, तो एट ऑड्स विद है। अजीब सा लगता है कि एक साइड पर तो उन्हें ब्यूटीफुल ड्रेसेस पहनना पसंद है और दूसरी साइड पर इस तरह का खाना। Maria Sharapova can not be pigeon holed और कैटेगराइज्ड, मतलब उन्हें किसी भी तरह की श्रेणी में या एक कैटेगरी में दाखिल नहीं किया जा सकता कि ये उन लोगों की श्रेणी को बिलोंग करती हैं या उन लोगों की कैटेगरी को बिलोंग करती हैं, ये हटकर हैं। Her talent, unwavering desire to succeed and readiness to sacrifice have lifted her on the top of the world. तो वो तीन चीजें आपको बताई गई हैं मारिया के बारे में कि उनका टैलेंट मतलब हुनर, अनवेवरिंग डिजायर टू सक्सीड मतलब हमेशा ये जज्बा कि मैंने सक्सेस हासिल करनी है, कुछ भी हो जाए, ये जो जुनून उस उनमें हर वक्त सवार रहता है, और सेक्रीफाइस करने के लिए भी जो वो हमेशा रेडी रहती हैं, तैयार रहती हैं, इन चीजों की वजह से ही आज वो टॉप ऑफ द वर्ल्ड पर पहुंची हैं। लिफ्टेड हर मतलब उस ऊंचाई पर पहुंची हैं। Few would grudge her, grudge का मतलब क्या होता है? ग्रज का मतलब होता है हेट करना, नफरत करना। Few would grudge, few would grudge का मतलब यहाँ पर लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया जा रहा है आपको कि कुछ ही ऐसे होंगे, मतलब शायद ही कोई ऐसा होगा जो मारिया को हर्ट कर, सॉरी हेट करता होगा। The riches she is now reaping, reaping होता है ना, हम कहते हैं ना फसल की कटाई करनी है, तो यहाँ पर बेसिकली आपको ये कहा जा रहा है, बताया जा रहा है कि जो आज उन्होंने अपने बलबूते पर, अपने दम पर मुकाम हासिल किया है, जो धन दौलत रिच जो धन दौलत उन्होंने एकत्रित की है, आज जो वो ऐशो आराम उन्हें मिला हुआ है, क्योंकि उनके पास नथिंग था, है ना, पढ़ा है ना हमने, तो आज जो उन्होंने अपने दम पर ये मुकाम हासिल किया है, कुछ ही लोग ऐसे होंगे या कोई शायद ऐसा होगा जो उन्हें उनके इस मुकाम के लिए नफरत करता हो, ग्रज, कोई जेलस रखता हो या कोई घृणा की भावना रखता हो। This is what she has to say about her monetary gains from tennis. तो टेनिस के खेल से जो उन्होंने पैसे की फॉर्म में, मनी की फॉर्म में ये लाभ कमाए हैं, गेन्स कमाए हैं, उनके बारे में वो क्या कहती हैं वो आगे आपको इन लाइनों में कंक्लूड किया हुआ है और आपके चैप्टर को भी एनक्लोज किया हुआ है यहाँ पे कि ऑफ कोर्स निसंदेह, मतलब इसमें कोई शक नहीं है, मनी इज अ मोटिवेशन, पैसा जो है वो एक प्रेरणा का स्रोत है। हाँ, पैसा मोटिवेट करता है। Tennis is a business and a sport. Tennis जो है वो एक बिजनेस है, व्यापार है और एक खेल भी है। But the most important thing is to become number one in the world. लेकिन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण चीज है वो है दुनिया में नंबर वन की पोजीशन गेन करना। That is the dream that kept me going. तो मतलब मनी को भी वो नंबर वन नहीं आने दे रही हैं। यहां पर भी लास्ट लाइन में कंक्लूड करते हुए उन्होंने यही बात कही है कि मेरा सिर्फ एक ही स्वप्न है कि क्या सपना है मेरा कि मुझे नंबर वन की पोजीशन होल्ड करनी है और उसी जज्बे की वजह से मैं आज भी निरंतर वही मेहनत करती रहती हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी तरफ से ये छोटी सी कोशिश इसकी, इस चैप्टर की, इस पार्ट टू की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर हुई होगी। तो थैंक यू सो मच। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक भी कीजिए, अपने व्यूज कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए। Thank you so much once again and have a nice day.